नमस्कार दोस्तों मैं अंकित वर्मा एक बार फिर से स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल अंकित वर्मा ओलच पी नोटिफिकेशन में तो दोस्तों जैसके आप थमनेल पे देखी चुके हैं कि हिमाचल परदेश में जो है सरकारी पादों पर भरते निकली है तो किन्नी विकेंसी जो है निकली है और कौन कौन इसके लिए अपलाई कर सकते हैं इसकी जानकारी जो है मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ तो वीडियो पर एंड तक बन रही है अगर आपने भी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके शेर कर दें और चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करना हम बिल्कुल भी न भूले है जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया हो साथ में बल आइ 6 मार्च 2021 को requirement जारी की गई है तो इसके लिए आप जो है 24 2021 के तक जो है apply कर सकते हैं तो देख सकते हैं आप पर class 2 की जो है वो vacancy निकली है instruction पर सकते हैं 10 पेज की जो है notification है तो name of department पर जो है health safety and regulation में ये vacancy निकली है drug inspector की ये vacancy है no vacancy इसके लिए है unreserved में 6 है unreserved ex-serviceman के लिए of HP के लिए एक है schedule tribe of HP के लिए एक है और OVC of HP के लिए एक vacancy है अगर pay scale की बार्च की जाए इसकी तो इसका pay scale जो रहेगा 10,300 प्लस 34,800 तक जो है वो pay scale रहेगा और grade पे रहेगा आपका बतालिस सो तो उसके बार जो है age आपकी 45 years तक होनी चाहिए और essential qualification जो है आपकी bachelor degree in pharmacy और pharmaceutical chemistry और पोस्ट graduate degree in chemistry with pharmacist तो इस प्रकार आप read कर सकते हैं यह जो है qualification आपको चाहिए bachelor degree जो है pharmacy में माँगी आपकी तो check कर सकते हैं पूरी notification इस प्रकार आपका जो application फिस रहेगा रहेगी वो रहेगी आपकी 400 रपे जर्नेल बालों के लिए रहेगी और जो category के candidate हैं उनके लिए जो है 100 रपे जो है फिस रहेगी और female candidate और ex-serviceman के जो candidate हैं उने कोई फिस नहीं रहेगी तो इस प्रकार drug inspector की 9 vacancy जो है हिमाचल परदेश पब्लिक service commission द्वारा भरी जाएंगी तो 10 पेज की यह notification है आपको all hp notification को subscribe नहीं किया है तो subscribe जरूर कर ले हिमाचल परदेश की हर notification सबसे पहले पाने के लिए धन्यवाद जैहिन जैभारत